नमस्कार। अभी देखिए स्क्रीन पर ये जो बार बार system louncher keep stopping आ रहा है मैसेज, ये आ, कोई भी जो एंड्रॉयड मोबाइल है, जैसे कि ये एम आई का है, एम आई नोट फोर, ये बार बार जो है इस प्रकार का मैसेज आ रहा है। आप रिपोर्ट सेंड करेंगे तो भी ये इस प्रकार से वापस आ गया। तो अब इसको कैसे ठीक करने, क्योंकि आपके किसी भी ऐप को ये ओपन करने नहीं दे पा रहा है। चाहे आप इसको कैंसिल करिए, ठीक है, जैसे कि मैंने कैंसिल किया, ये देखिए फिर आ गया। तो सबसे आसान तरीका ये है कि आप सबसे पहले ऊपर स्क्रीन पे स्क्रॉल करके सेटिंग पे चले जाइए और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ से इसको कैंसिल कर दीजिए और कैंसिल करके आप नीचे स्क्रॉल कीजिए जहाँ पर आपको ऐप दिखाई देगा। तो ये एम आई नोट में यहाँ पर देखिए मैनेज ऐप है, इसको क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये थोड़ी देर आपको रुकना है यहाँ पर और ओके, तो हम्म तो यहाँ से आप इसको सर्च कर सकते हैं सिस्टम, सिस्टम, ठीक है। तो यहाँ पर आपको system U I, Android system और system app updater, system launcher. तो ये सिस्टम जो लॉन्चर है इसमें आपको जाना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें दिखेंगी जैसे कि force stop, disable, clear data. आपको थोड़ा देर यहाँ पर वेट करना है, ठीक है। और यहाँ पर डिसेबल की जगह अगर अपडेट हुआ रहता है तो जनरली प्रॉब्लम आता है, और नहीं आ रहा है तो फोर्स स्टॉप कर सकते हैं। चूँकि ये डिसेबल है तो क्लियर डेटा में चले जाते हैं, ठीक है। चलिए डेटा क्लियर हो गया, ठीक है। अगर ये फिर से ये प्रॉब्लम आता है तो ये आ, हम इस प्रोसेस को फिर से रिपीट करेंगे और यहाँ पर जो फोर्स स्टॉप है वो इनेबल हो जाएगा और यहाँ से हम इसको ठीक कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए बैक करते हैं इसको।
ठीक है, और यहाँ पर ये जो फोर्स देखिए फिर से ये आ गया, इसको कैंसिल कर दीजिए और इस प्रोसेस को रिपीट करेंगे और यहाँ पे फोर्स स्टॉप है, ठीक है, if you force stop an app इसमें मिसबिहेव, तो ये ओके कर दीजिए क्योंकि ये मिसबिहेव तो कर ही रहा है, ठीक है। अब चलिए वापस जाते हैं होम बटन में, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए ये अब स्क्रीन यहाँ पे आने लगा है और अब वो जो मैसेज आ रहा था बार बार वो अब नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप इसको चाहें तो देखिए ओपन करके भी देख सकते हैं, ठीक है, स्क्रॉल कर सकते हैं आप, व्हाट्सअप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। और ये जनरली प्रॉब्लम तभी आता है जब हाँ अपडेट करते हैं या कोई बग आ जाता है, ठीक है। तो कोई भी फ़ोन हो तो इस प्रकार प्रोसेस को अपना कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करें।